Hello friends, welcome to on my YouTube channel Be Educational Winners. Friends, आज हम ctet के बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करने जा रहे हैं। सीडीपी सेक्शन के जो पेपर के जो है फर्स्ट में आता है आपको बाल विकास और शिक्षा शास्त्र का। इसमें से आपको जो है बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखने मिलेंगे मिलेंगे इस वीडियो में। Mock test होगा, आपको इसमें से अपनी असेसमेंट करनी है कि आपके कितने क्वेश्चन गलत होते हैं, कितने सही होते हैं। कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना है। इसमें से आपको जो है क्वेश्चंस देकर आपको एक माइंड सेटअप बन जाएगा, एक कंसेप्ट क्लियर होते चले जाएंगे कि किस तरह के आपको जो है क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं और किस तरह से आपको उन क्वेश्चंस को जो है वो को, कोई भी ऑप्शन आपको सही लगता है उसको कैसे हैंडल करना है, गलत लगता है तो उसको कैसे माइंड में रखना है। सो स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो सबसे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो और भी ज़्यादा जो प्रिपरेशन अच्छी के लिए, और आप जो आगे और भी ज़्यादा एग्ज़ाम के लिए अच्छी प्रिपरेशन कर सको इसके लिए आप मेरे वीडियो की जो बेल आइकन होती है उसको प्रेस कर सकते हो, जो लेटेस्ट वीडियो का आपको नोटिफिकेशन जो है वो मिल सके। सो स्टार्ट करते हैं फ्रेंड्स आज की वीडियो। सबसे पहले पहला क्वेश्चन है आपके सामने, पुरुष जो है वो स्त्रियों की अपेक्षा ज़्यादा बुद्धिमान होते हैं, यह कथन आपको क्या लगता है, सही लगता है, सही हो सकता है, लैंगिक पूर्वाग्रह को प्रदर्शित करता है या बुद्धि के विभिन्न पक्षों के लिए सही है? सो जेंडर जो डिफरेंसेस होते हैं उन पे क्वेश्चन बनाए जे, ठीक है, आपको बताना है ये क्या है। सबसे पहले तो फ्रेंड्स आपके माइंड में ये कंसेप्ट क्लियर होना चाहिए कि ऐसा कुछ इंटेलिजेंसी वाला कोई कंसेप्ट नहीं होता कि जो बॉय है गर्ल है ये कर सकती है वो नहीं कर सकता, मेल ज़्यादा इंटेलिजेंट है फीमेल नहीं है, ऐसा कोई कोई भी आपको माइंड में कंसेप्ट नहीं रखना। सभी जो है वो अच्छा कर सकते हैं, इंटेलिजेंट होते हैं, अपनी अपनी उनमें क्वालिटीज़ होती हैं, ठीक है। ऐसा कुछ नहीं है कि जेंडर जो है डिपेंड करता है जेंडर पे कि हाँ ये लड़की है तो ये ये कर सकती है, ये लड़का है तो ये ये कर सकता है, ऐसा कुछ नहीं है। ये क्या है, ये सिर्फ हमारी जो है पुराने समय की एक धारणा चली आ रही है जो हमारे पूर्वजों ने बनाई थी कि लड़की है तो ये पाएगी, लड़की है तो ये करेगी, लड़का है तो ये कर सकता है, लड़की क्रिकेट नहीं खेल सकती, लड़के हैं जो वो ऐसा नाच नहीं सकते, ऐसा कुछ भी जो बना हुआ था ना वो रूढ़िबद्ध धारणा थी हमारी पुराने समय की। बहुत सारी एग्जाम्पल्स आपको देखने को मिल जाएंगी जिससे जो है आपका क्वेश्चंस पेपर में बनता है। सो फ्रेंड्स, इसका आपको पता चल गया होगा कि ये सही तो बिल्कुल नहीं है, सही हो भी नहीं सकता और ये बुद्धि के विभिन्न पक्ष हैं, ऐसा कुछ कंसेप्ट है ही नहीं। सो इसका ऑप्शन सही क्या होगा, लैंगिक पूर्वाग्रह को प्रदर्शित करता है, जो हमारी पहले से चली आ रही जेंडर की एक धारणा है उसको जो है प्रेजेंट करता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट आपको ऐसे क्वेश्चन आएंगे, आपको जो गलत ऑप्शन लगता है आपको उस पर क्रॉस लगाते चलना है। पेपर में भी आपको ऐसे ही करना है ताकि जो आपका समय है वो पेपर में बच सके, आप टाइम पे जो है अपना पेपर सारा ही अटैम्प्ट कर सको। सो, क्योंकि जो ऑप्शन होते हैं वो बहुत लंबे लंबे होते हैं, इसके पढ़ने पे आपका जो है ज़्यादा टाइम जाएगा तो आप पेपर को है पूरा अटैम्प्ट नहीं कर पाओगे। सो, दूसरा क्वेश्चन क्या है फ्रेंड, क्रिस्टीना है अपनी कक्षा को क्षेत्र भ्रमण पर ले जाती है, ठीक है। एक क्रिस्टीना नाम की शिक्षक है, वो अपनी कक्षा को क्या करती है, एक क्षेत्र भ्रमण के लिए ले जाती है। वापस आने पर अपने विद्यार्थियों के साथ भ्रमण पर चर्चा करती है। ये क्या है, आपको ये असेसमेंट के ऊपर एक क्वेश्चन बना है। असेसमेंट के जो फोर पार्ट होते हैं ना, चार तरह की असेसमेंट हम करते हैं। फॉर लर्निंग होती है assessment for learning, of learning, as learning और इन लर्निंग। आपको जो है ये चारे जो इनका क्या इसमें शामिल होता है आपको कंसेप्ट क्लियर होना चाहिए। आपको जो है साथ साथ क्वेश्चन के साथ आपको एनालिसिस हो जाएगा सभी क्वेश्चन की। आपको मैं एक जो अच्छी तरह से आपको एक्सप्लेनेशन के साथ आपको सभी समझा सकती हूँ कैसे ये जो है कंसेप्ट बने हुए हैं। सबसे पहले आप देख सकते हो असेसमेंट फॉर लर्निंग। इसमें क्या होता है कि हाँ हमको सीखना है और सिखाना है बच्चे को, तो हम क्या करेंगे, इसको क्या कहेंगे, असेसमेंट फॉर लर्निंग कर रहे हैं। हम बच्चों को नई नई तरीके से मेथड से पढ़ा रहे हैं, ठीक है, ताकि बच्चे को और समझ आए। मेथड में एक क्षेत्र भ्रमण में आ जाता है कि हम बच्चे को ये जो है वो रियल में चीज़ें दिखा रहे हैं और वो बच्चा सीख रहा है। तो ये क्या हो गया, असेसमेंट फॉर लर्निंग। उसके साथ दूसरा कंसेप्ट क्या आता है हमारे सामने, असेसमेंट ऑफ लर्निंग, सीखने जो का आकलन, ठीक है। इसमें क्या होता है कि कोई भी स्टडी हो रही है क्लास में, हम पढ़ा रहे हैं बच्चों को, हमको क्या करना है उस स्टडी के दौरान ही जो हम पढ़ा रहे हैं उसके दौरान हमको एक बच्चे पे असेसमेंट लगानी होती है। दौरान ये क्या होता है, हमारी जो टीचिंग होती है उसके दौरान होता है। और इसमें क्या होता है कि हम क्या करते हैं, मेजर करते हैं बच्चे को, ठीक है, एक सम्मेटिव असेसमेंट हो जाती है ये, ठीक है। हमने क्या करना है, बच्चे को मेज़र करना है, वो कितने मार्क्स लाता है, क्या करता है, ठीक है, ऐसा होता है इसमें, आपको इसको समझना है, ठीक है। और हमको ये क्लियर हो जाता है, आगे ऑप्शन का तो कोई इतना है नहीं, आपको इन दोनों में ही क्लियर हो जाएगा कि जो सीखने के लिए है या सीख सीखने का है। यहाँ पर क्या किया शिक्षक ने, क्षेत्र भ्रमण पर किसी कक्षा को ले गए, ठीक है, और उसको वापस आने पर उस पर डिस्कशन शुरू कर दी। इस इसका क्या मतलब निकला, अगर डिस्कशन हो रही है कि बच्चे कुछ उसमें से सीखने के लिए प्रयास कर रहे हैं, टीचर उनको सिखा रही है, वो तो जो ये क्या हो सकता है, क्या एक धारणा बनती है, क्या चीज़ निकल के आती है कि ये सीखने के लिए आकलन हो रहा है। सो इसका राइट ऑप्शन क्या होगा, सीखने के लिए आकलन। सो इस तरह आपको जो है सभी जो है क्वेश्चंस जो है वो क्लियर होने।
आगे बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप देख सकते हो फ्रेंड्स, निम्नलिखित में से कौन सी विशेषता आंतरिक रूप से अभिप्रेरित बच्चों के लिए सही नहीं है? इसमें आपको एक चीज़ सबसे पहले समझनी होगी, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगी ये, कि अगर आपको ऑप्शन में नहीं है कुछ पूछा जाता है तो आप उसको क्या करेंगे, पहले ही सर्कल कर लोगे, ताकि आप जो है वो कंफ्यूजन में आके कोई भी ऑप्शन गलत ना चुन सको। इसमें से आपको चुनना है कि कोई इनर मोटिवेटेड स्टूडेंट्स है, बच्चे हैं, ठीक है, तो वो उनकी कौन सी विशेषता वो नहीं हो सकती, ठीक है, वो आपको चुननी है, नेगेटिव फैक्ट लेना है इसमें आपको, ठीक है। वे हमेशा सफल होते हैं जो इनर मोटिवेटेड होते हैं, वे कार्य करते समय उच्चतर की ऊर्जा प्रदर्शित करते हैं, वे चुनौती भरे कार्यों को पसंद करते हैं, उन्हें कार्य करने में आनंद आता है। पहली चीज़ तो फ्रेंड्स ये है कि कोई इनर मोटिवेटेड है वो काम को मज़े मज़े से तो करेगा, ऐसे नहीं है वो बोर होगा, उसकी अंदर की इच्छा है काम करने की, ठीक है, वो बोर तो नहीं होगा, आनंद उसको आएगा, ये बिल्कुल सही है, ठीक है। फिर क्या है, वे चुनौती भरे कार्यों को पसंद करेगा। अगर उस बच्चे को जो है काम करने की प्रबल इच्छा है अंदर से, वो काम को पसंद भी करेगा, ठीक है, ये भी ऑप्शन सही है। वे कार्य करते समय उच्चतर की ऊर्जा प्रदर्शित करेगा, वो अपना बेस्ट भी देगा, ठीक है, अंदर से उसके काम करने की इच्छा है। तो ये जो गलत ऑप्शन है वो है वे हमेशा सफल होते हैं। ऐसा तो कुछ नहीं है ना, अगर हम अंदर से कुछ मन लगा के करें, ये इसकी श्योरिटी है कि हम सफल ही हो जाएंगे। अगर कोई बच्चा है वो बड़ी लगन से कर रहा है कोई काम, अंदर से कुछ काम करने की उस उसकी जो बहुत ज़्यादा प्रयास कर रहा है, इच्छा है उसकी, तो ऐसा नहीं है कि वो सफल हो ही जाएगा। ये ऑप्शन जो है वो ये विशेषता उस बच्चे की नहीं है। सो ये आपका जो है राइट ऑप्शन होगा। अगर आपने नेगेटिव चुनना है तो आपको नेगेटिव ऐसे चुनना है, ठीक है। अगर आपको पॉजिटिव चुनना है तो आप जो नेगेटिव फैक्ट होंगे उनको क्रॉस करोगे और जो सही फैक्ट होगा उसको चुनोगे। सो फ्रेंड, इस तरह आपकी जो है बहुत ही ज़्यादा जो टाइम भी बचेगा और आपका एक कंसेप्ट क्लियरेंस अच्छी तरह से है जो वो माइंड में हो जाएगा। नेक्स्ट आप देख सकते हो नेक्स्ट क्वेश्चन, विद्यार्थियों की सीखने में जो रिक्तियाँ आती हैं, जो प्रॉब्लम्स आ रह जाती हैं, ठीक है, कुछ कमियां रह जाती हैं, उनके निदान के बाद डैश होना चाहिए, उनका सोल्यूशन कर देते हैं, उनका रेमेडियल टीचिंग हो जाती है। उसके बाद क्या होना चाहिए, कुछ जो चीज़ होनी चाहिए उसका आपको ऑप्शन देखने हैं। सभी पाठों को व्यवस्थित रूप से दोहराना चाहिए, इसमें से ये पूछा गया सभी पाठों को व्यवस्थित रूप से दोहराना चाहिए, शिक्षार्थियों और अभिभावकों को उपलब्धि के बारे में बताना चाहिए, सघन अभ्यास करना चाहिए, समुचित उपचारात्मक कार्य होना चाहिए। ये आपको इनमें से ऑप्शन जो है वो चुनना है, बहुत ही ज़्यादा जो है इम्पॉर्टेंट है।
आप इसमें समझ ही गए होंगे कि इसमें जो है रेमिडियल टीचिंग की बात की है, ठीक है। इसमें अगर कि कोई विद्यार्थी वो सीख रहा है, उसमें कमियां हैं, उसका उसको हमने सही कर दिया, निदान कर दिया, सोल्यूशन दे दिया, उसके बाद में क्या होगा, सभी पाठों को व्यवस्थित रूप से दोहराना जैसी कोई चीज़ जो भी होगी ना वो गलत होगी। ऐसा नहीं है कोई अगर बच्चे को नहीं आ रहा वो दोहरा दे उसको काम पाठ को या कुछ भी ठीक हो, ठीक है, ये गलत चीज़ है। अगर नेक्स्ट क्या है, शिक्षार्थियों और अभिभावकों को उपलब्धि के बारे में बताना। ऐसे भी नहीं है कि ये गलतियां हुई हैं, ये सोल्यूशन निकला है, हम इसको बता देते हैं ना, ऐसा भी कुछ गलत है बिल्कुल। सघन अभ्यास करेंगे और कठिन अभ्यास करेंगे अच्छी तरह से, ये भी कुछ नहीं है। ये ऑप्शन है समुचित उपचारात्मक कार्य, हम उसको जो है और भी अच्छा जो है उपचारात्मक रेमेडियल टीचिंग के साथ और भी जो है उसको काम को निदान के बाद ये वो समुचित उपचारात्मक कार्य बन जाएगा, ठीक है। ऐसे होना चाहिए, ऐसा कुछ होना चाहिए जो सीखना है, ठीक है। ये आपका जो है सही ऑप्शन है। इस तरह से आपको क्वेश्चन देखने हैं सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा समझ के लिए शिक्षण को प्रदर्शित नहीं करता। कौन सा ऑप्शन देखना है आपको, समझ के लिए शिक्षण को प्रदर्शित नहीं करता। पहला है विद्यार्थियों को एकांकी तथ्यों एवं प्रक्रियाओं को याद करने के योग्य बनाना, परिघटना या अवधारणा को अपने शब्दों में अभिव्यक्त करने के लिए विद्यार्थियों को कहना, समानता और अंतर देखते और सादृश्यता स्थापित करने के लिए विद्यार्थियों की सहायता करना, निम्नलिखित नियम कैसे काम करता है इसे स्पष्ट करने हेतु उदाहरण उपलब्ध कराने के लिए विद्यार्थियों को पढ़ाना। ये चार ऑप्शन है, आप चारों को देख सकते हो। कौन सा देखना है, समझ के लिए शिक्षण को प्रदर्शित नहीं करता। अगर आप ध्यान से देखो इसमें से फिर आपको क्या पूछा गया है, नहीं पूछा गया है, तो आपको इसमें नेगेटिव देखना है। सबसे पहले हमने देखा एकाकी तथ्यों एवं प्रक्रियाओं को याद करने, हमने पहले भी जो पेडागॉजिकल की समझ बनाई थी ना क्वेश्चंस की, उसमें कहा था अगर आपको कुछ ऐसा जो है ना किसी विद्यार्थी को याद करने योग्य बनाना, रटने योग्य बनाना, कुछ ऐसा करना है, ये हमेशा जो चीज़ होती है वो नेगेटिव होती है। सो हमारा ऑप्शन यहीं से ही जो है सिलेक्ट हो जाता है जो नेगेटिव है कि विद्यार्थियों को एकांकी तथ्यों एवं प्रक्रियाओं के लिए कोई याद नहीं कराना, सिर्फ याद करने के योग्य नहीं बनाना हमने बच्चे को, ठीक है। आगे जो है आगे भी आप पढ़ सकते हो कौन सी ऑप्शन है, परिघटना या अवधारणा को अपने शब्दों में, हाँ ये हो सकता है कुछ भी अपने अभिव्यक्ति का जो हमने उसको मौका देना है। समानता और अंतर देखने और सादृश्यता स्थापित करने, ये भी बिल्कुल सही है, विद्यार्थी की सहायता हेल्प हमने क्या करनी है, देनी है। उसके साथ क्या है, नियम आ, कैसे बनते हैं, इसके स्पष्ट हेतु उदाहरण से तो उपलब्ध उदाहरण देकर हमको बच्चे को क्या है पढ़ाना है, ये भी ऑप्शन बिल्कुल क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा, ठीक है। ऐसे हमको जो है सभी क्वेश्चन जो है वो अच्छी तरह से देखने हैं। इनमें से कौन सा ऑप्शन अगर नहीं में पूछा गया नेगेटिव, तो हमको पहले नेगेटिव को देख लेना है पहले ही।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, सबसे अधिक गहन और जटिल समाजीकरण होता है कौन सी स्टेज में होता है? ये आपको आगे स्टेजें दी गई हुई हैं। प्रौढ़ावस्था में होता है, किशोरावस्था में होता है, व्यक्ति के पूरे जीवन में होता चला आता है या पूर्व बाल्यावस्था के दौरान होता है। ये आपको ऑप्शन में देखना है। जो गहन और जटिल समाजीकरण होता है ना, जटिल शब्द हमने एक जो एरिक्सन की थ्योरी है उसमें भी बताया गया है कि जो किशोरावस्था की स्टेज है ना, वो तूफान जटिल भी होती है, तूफान की भी होती है अवस्था। इसमें से जो है जो बच्चा होता है ना वो कुछ कंसेप्ट को समझ नहीं पाता, अपनी आइडेंटिटी देखता रह, रहता है, ठीक है, उसके माइंड में कुछ ना कुछ चलता रहता है। सो जटिल और गहन समाजीकरण जो होता है ना वो इसी एज में होता है, किशोरावस्था के दौरान। सो ये आपका राइट ऑप्शन हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक शिक्ष एक शिक्षिका है अपनी कक्षा के प्रतिभाशाली बच्चों की योग्यता की उपलब्धि चाहती है, ठीक है, अपने उद्देश्य की प्राप्ति के लिए उसे निम्नलिखित में से क्या नहीं करना चाहिए। एक शिक्षिका है, टीचर है, वो चाहती है प्रतिभाशाली बच्चों की योग्यता की उपलब्धि देखनी है उसने, क्या उसको क्या करना चाहिए, नहीं करना चाहिए। तो नहीं को आपने पहले ही जो है क्रॉस कर लेना पेपर में। सबसे पहले है विशेष ध्यान के लिए उनके समकक्षियों के से अलग कर देना, क्या अलगाव कर देना चाहिए उस टीचर को, अलगाव जैसा तो जे नेगेटिव इफेक्ट है, ठीक है, ये पहले आपको ध्यान में रखना है। आगे तनाव को नियंत्रित करना सिखाना चाहिए। नेक्स्ट ऑप्शन है गैर शैक्षणिक गतिविधियों में आनंद लेना सिखाना चाहिए, उनकी सृजनता को समृद्ध करने के लिए उन्हें चुनौती देनी चाहिए। सो फ्रेंड्स ये आपके लिए जो है ऑप्शन है, इनमें से पहले ही आप देख सकते हो चुनौती देना चाहिए कि वो और भी अच्छा कर सकें, ठीक है, ठीक है, उनकी क्रिएटिविटी और भी आगे जा सके, उनके लिए उनको और भी अच्छे टा, टास्क जो हैं वो दिए जा सकते हैं। गैर शैक्षणिक गतिविधियों, कोई भी और को करिकुलम एक्टिविटीज़ है उनमें गतिविधियों में आनंद लेना उनको सिखाना चाहिए, उनको जो है ये भी अच्छी चीज़ है। तनाव को नियंत्रित करना है कैसे बच्चे ने, ये भी अच्छी चीज़ है। लेकिन विशेष ध्यान के लिए उन्हें उनके समकक्षियों के साथ उन्हें जो पीयर ग्रुप होते हैं उनसे अलगाव कैसे कर दिया जाए बच्चों का, ठीक है, ये चीज़ जो है वो क्या हो जाएगी, गलत, जो गलत ही आपको पूछा गया, सो ये आपका क्या हो जाएगा, राइट ऑप्शन। सो इस तरह से आपका जो राइट ऑप्शन हुआ कि हमको बच्चे को अलगाव नहीं करना चाहिए, चाहे वो सृजनात्मकता प्रतिभाशाली की ओर हम उसको देख रहे हैं और आगे ले जाना है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, आनुवंशिकता हेरिडिटी पे आपका क्वेश्चन है। आनुवंशिकता को डैश सामाजिक संरचना माना जाता है, क्या है ये, गौण है, एक स्थिर है, प्राथमिक है या गत्यात्मक है। आनुवंशिकता हेरिडिटी क्या है फ्रेंड्स, ये बहुत ही ज़्यादा समझने की बात है। जो हेरिडिटी है ना वो एक जो पेरेंट्स होते हैं उनमें बच्चों बच्चों के पास जाती है, ठीक है, ये जो है वो स्थिर रहती है, कभी ये नहीं होता कि जैसे माँ बाप हैं वैसा बच्चा कुछ वो अलग ही हो, कुछ ना कुछ उसमें गुण जो है जो सिम्टम्स होते हैं ना, जैसे वो जाते ही जाते हैं। सो ये हेरिडिटी क्या हो जाती है हमारी, इसका राइट ऑप्शन क्या है, ये स्थिर होती हैं। बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है हेरिडिटी और जो इन्वायरमेंट में इससे जो है क्वेश्चन जो आपको पूछा ही जाता है पेपर में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा रचनात्मक आकलन के लिए उचित उपकरण नहीं है। इसमें आपको फिर से नहीं पूछा गया है कि इनमें से कौन सा जो है वो रचनात्मक क्रिएटिविटी जो असेसमेंट करते हैं उनके लिए जो है उपकरण उचित नहीं है, ठीक है, करेक्ट नहीं है। सो, पहला है प्रश्नोत्तरी और खेल, दत्त कार्य है, मौखिक कार्य प्रश्न है और सत्र परीक्षा है। ये आपके पास है फ्रेंड्स। देखो खेल खेल में प्रश्नोत्तरी ये तो बिल्कुल सही है कि हाँ हमको क्रिएटिविटी करानी है, खेल खेल में बच्चों को कुछ भी प्रश्न देते हैं, कोई भी टास्क देते हैं, सिखा सकते हैं। दत्त कार्य भी दे सकते हैं, घर का काम कुछ भी बच्चों ऐसा करके लाएं, ऐसा करके लाएं। मौखिक भी उनकी जो है कुछ भी बातचीत उनमें कोई भी हम उनकी जो है कंसेप्ट के जो है समझ बना सकते हैं। लेकिन जो सत्र परीक्षा है, क्रिएटिविटी की सत्र परीक्षा, ऐसा तो नहीं है भी बच्चे को एक पेपर दिया ये काम कर दे, अगर वो बच्चा माइंड पूरा उसका उस काम के लिए अच्छा होगा तो वो अच्छा करेगा, ठीक है। अगर उसका माइंड बिल्कुल भी थोड़ा अपसेट होगा कोई भी प्रॉब्लम के लिए तो वो अच्छा नहीं करेगा। तो इससे हम उसकी क्रिएटिविटी तो नहीं चेक कर सकते ना, कई कई बार जो बच्चा अच्छा परफॉर्म करता है कई बार नहीं करता है। सो सत्र परीक्षा जो है ना वो एक नेगेटिव चीज़ है कि हम उसको पेपर पा दें और बच्चा वो है उन उसकी हम उसके जो देख लें वो पेपर में कैसा करता है और उसकी क्रिएटिविटी का हम वो असेसमेंट उसकी कर लें, ठीक है। ये जो है वो गलत बात है। सो ये आपका राइट ऑप्शन था, आपको नहीं पूछा गया था कौन सा टूल जो है उपकरण जो है वो नहीं है। सो नेक्स्ट देखते हैं हम क्या है क्वेश्चन। छोटे विद्यार्थियों को निम्नलिखित में से कौन सा लक्षण पठन कठिनाई का नहीं है। क्या चीज़ है जो बच्चों के लिए प्रॉब्लमेटिक जो है वो नहीं है छोटे शिक्षार्थियों के लिए, ठीक है। वर्ण एवं शब्द पहचान में कठिनाई होती है उनको, शब्दों और विचारों को समझने में कठिनाई है, पठन गति और प्रवाह में कठिनाई है, या सुसंगत वर्तनी में कठिनाई आ रही है। छोटे विद्यार्थी हैं, ठीक है, उनके लिए शिक्षार्थी जो कोई भी हैं तो उनके लिए कौन सा लक्षण आपको पूछा गया है पठन कठिनाई का नहीं है। सो, इसमें से आपका जो सही ऑप्शन है कि पठन गति और प्रवाह में उनको कठिनाई नहीं होती है। जो छोटे विद्यार्थी होते हैं ना वो भी जो है वो बोल पढ़ते हैं करते हैं सभी, ठीक है। ऐसे नहीं है कि वो कुछ बोल नहीं सकते पठन गति के साथ प्रवाह के साथ। ए, ऐसे भी स्टूडेंट्स मैंने देखे हैं बहुत ही जो अच्छी स्पीच देते हैं, उनकी एज कुछ भी नहीं होती लेकिन उनकी स्पीच देने का बोलने का जो एक तरीका होता है ना बहुत ही अच्छा होता है। लेकिन जो छोटे बच्चे होते हैं वो वर्ण शब्द पहचान में कठिनाई महसूस करते हैं, उनको अच्छी तरह से बहुत ज़्यादा ग्रामर की समझ नहीं होती।
शब्दों और विचारों को समझने भी उनको समझने में भी कठिनाई आती है क्योंकि वो छोटे हैं, कुछ शब्द विचार जो होते हैं उनकी समझ के बाहर के होते हैं। सो सुसंगत वर्तनी में भी कठिनाई आ सकती है। कई बार कुछ बच्चे हैं वो बोलना, बोलते हैं अपनी, अपने हिसाब से सही बोलते हैं, लेकिन जो उसका सही जो होता है बोलने का और भी ज़्यादा वर्ड को हम करेक्ट वे में कैसे बोल सकते हैं, ऐसा कुछ बच्चों को जो है कठिनाई आ सकती है। बच्चे कठिनाई महसूस करते हैं, कुछ वर्ड जो होते हैं वो डिफ़िकल्ट होते हैं। सो, पठन अगर गति की बात की जाए कि हाँ बच्चे ऐसा प्रवाह में नहीं बोल सकते छोटे बच्चे, कई बच्चे आपने देखे होंगे छोटे घर में कैसे फटाफट से कुछ भी कह देते हैं, ठीक है। सो ऐसा कुछ नहीं है कि वो गति और प्रवाह में कठिनाई महसूस कर रहे हैं। सो ये इसका जो होगा राइट ऑप्शन होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देख सकते हो, शिक्षार्थियों को डैश के लिए प्रोत्साहित नहीं करना चाहिए। इसमें से आपको फिर नहीं ऑप्शन पूछा गया है, क्या है चीज़ जिसके लिए हमें विद्यार्थियों को जो है मोटिवेट नहीं करना चाहिए, प्रोत्साहित नहीं करना चाहिए। पहला ऑप्शन है अधिक से अधिक पाठ्य सामग्री क्रियाओं में हिस्सा ले। ऐसा कहना चाहिए कि बच्चों हाँ ये भी करो ये भी करो, ऐसा कुछ है। नेक्स्ट है आपके पास समूह कार्य में दूसरी शिक्षार्थियों के साथ सक्रिय रूप से अंतर्क्रिया करनी, ये तो बिल्कुल सही ऑप्शन है। हाँ हमको उनको पीयर ग्रुप के साथ अंतर्क्रिया के साथ सिखाना चाहिए। नेक्स्ट आप देख सकते हो शिक्षक को प्रश्न पूछ, शिक्षक जो प्रश्न पूछ सकते हैं उन सभी प्रश्नों के उत्तर याद करने के लिए। अभी जो याद करने का कंसेप्ट है ये क्या चीज़ है, ये जो है वो नेगेटिव है, नेगेटिव में जाती है, ऐसा कुछ नहीं है। कक्षा के नेक्स्ट को देख सकते हैं ऑप्शन, कक्षा के अंदर और बाहर अधिक से अधिक प्रश्न पूछने चाहिए। कक्षा के अंदर भी और बाहर भी जो है वो प्रश्न पूछने चाहिए। हाँ हो सकता है क्वेश्चन पूछने चाहिए, कुछ भी बच्चे जो है क्वेश्चन आप देखते हैं बच्चे कुछ भी मन में आए वो पूछ लेते हैं, कभी भी पूछ लेते हैं, ठीक है। ऐसा कुछ नहीं है कि वो पूछ नहीं सकते, क्वेश्चन नहीं पूछ सकते, वो क्रियाओं में हिस्सा नहीं ले सकते, वो अंतरक्रिया के साथ एक पीयर ग्रुप में एक जो है मिल बांट के जो है वो कुछ भी सीख नहीं सकते सक्रिय रूप से, ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है। सो नेगेटिव चीज़ क्या है, शिक्षार्थी जो प्रश्न पूछ सकते हैं उन सभी को वो याद कर लें पहले से ही। अगर मैं बच्चे को कुछ क्वेश्चन पूछ सकती हूँ तो मैं ये नहीं है कि मुझे ये लगे कि हाँ बच्चे को ये आना ही चाहिए, बच्चे तो याद कर ही कर, ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है। सो ये जो ऑप्शन आपका इस क्वेश्चन का सही होगा वो होगा थर्ड, शिक्षक को जो प्रश्न पूछ सकते हैं, जो टीचर जो भी क्वेश्चन पूछ सकती है, ऐसा नहीं है कि सभी प्रश्न जो है वो बच्चे को याद करने के लिए उसको मोटिवेट करे, हाँ तू ये याद कर, मैं तुझसे ये पूछ सकती हूँ, ये पूछ सकती हूँ, ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है। सो आपको एक कंसेप्ट की समझ बनाने के लिए मैं इतनी एक्सप्लेनेशन कर रही हूँ कि आपको कुछ भी कंसेप्ट है उसकी एक समझ बन सके। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बच्चों के विकास के सिद्धांतों को समझना शिक्षक की सहायता करता है।
अब ये प्रिंसिपल ऑफ डेवलपमेंट से क्वेश्चन है आपको, बच्चों के विकास के सिद्धांतों को अगर समझना है तो ये शिक्षक को क्या सहायता करेगा? शिक्षार्थी की सामाजिक स्तर की पहचान करा देगा आपको, ठीक है, इससे आपको सामाजिक स्तर का पता चल जाएगा। शिक्षार्थियों के विभिन्न अधिगम शैलियों को प्रभावी रूप से संबोधित करने में आपको हेल्प होगी। शिक्षार्थियों को क्यों पढ़ाना चाहिए, औचित्य स्थापित करने के लिए एक गोल आपको देखना है इसमें। शिक्षार्थी की आर्थिक पृष्ठभूमि को पहचानने के लिए। सो फ्रेंड्स, ये आपके पास ऑप्शन है, इसमें आप देख सकते हो कि अगर बच्चे के विकास के हम सिद्धांतों को समझ रहे हैं कि बच्चा कैसे विकास कर रहा है, कैसे किस स्पीड से सीख रहा है, कैसे उसको समझ आ रही है, ईजी वे क्या है, बच्चे बच्चे के बारे में हम एक टीचर जो है वो समझ कर सारी सारी समझ बना रहा है, उसका उसका विकास कैसे हो रहा है। तो इससे हमको क्या लेना देना, वो आर्थिक इकोनॉमिकली उसकी बैकग्राउंड कैसी है, ये तो उसके विकास से संबंधित नहीं है ना अभी। हाँ, हमको उसको देखना है, हमको सहायता कर रहा है, ये अमीर है या गरीब है, ऐसी कोई चीज़ नहीं है, ठीक है, ये तो गलत हो गया। आगे है शिक्षार्थियों को क्यों पढ़ाना चाहिए या उचित, ऐसा तो कुछ नहीं है ना। अभी हम बच्चे के विकास के सिद्धांतों को देख रहे हैं, प्रिंसिपल्स देख रहे हैं, तो हम ये लेके बैठ रहे हैं कि बच्चे को पढ़ाए क्यों, बच्चा तो खुद ही कर रहा है, हम क्यों पढ़ाएं इसको। ये ऑप्शन भी क्या है, ये गलत हो जाएगा। नेक्स्ट है शिक्षार्थियों की भिन्न अधिगम शैलियों को प्रभावी रूप से संबोधित करने के लिए, ये जो है आपका बिल्कुल सही ऑप्शन होगा। ये हेल्प करता है भिन्न अधिगम शैलियों, यहाँ पर यो जो है एक पॉजिटिव फैक्टर लगता है कि हमको क्या करना है, जो बच्चे की भिन्न अधिगम शैलियाँ ना उसको और भी प्रभावी रूप से संबोधित करने में हमको सहायता करता है कि हाँ बच्चा इस ये चीज़ को जल्दी जल्दी से सीख रहा है, इस मेथड से ऐसे सीख रहा है, सो हमको उसमें से हेल्प मिलती है बच्चे के, अगर हम सिद्धांत बच्चे के विकास को देख रहे हैं, ठीक है। सो ये आपका राइट ऑप्शन हो जाएगा। ऐसा कुछ नहीं है कि उसके सामाजिक स्तर को पहचानने में हमको मदद मिल रही है कि बच्चा कैसा कर रहा है, कैसा नहीं कर रहा है, ठीक है, कैसा बोलता है, कैसा जाता है, ऐसी कुछ नहीं है। सामाजिक स्तर का कुछ नहीं है, हमको सिर्फ क्या है उसकी अधिगम शैलियों से मतलब है, उसके विकास के सिद्धांतों में अधिगम शैलियाँ कैसे हम और भी प्रभावी रूप से संबोधित कर सकते हैं, दे सकते हैं और भी उसको जो हेल्प है पढ़ाई में, ठीक है। नेक्स्ट ऑप्शन है जो आपको क्वेश्चन है, प्रत्येक शिक्षार्थी स्वयं विशिष्ट है, इसका अर्थ है क्या है, इसका अर्थ ये पूछा गया आपसे। प्रत्येक शिक्षार्थी क्या होगा, स्वयं के लिए विशिष्ट है, इसका अर्थ है कि एक विषम रूपी कक्षा में शिक्षार्थियों की क्षमताओं को विकसित करना असंभव है। ऐसा फ्रेंड्स कुछ नहीं है कि कुछ असंभव है, हम कुछ कर नहीं सकते, ठीक है। एक विषम रूपी जो विषम रूपी भाव है कि जहाँ बहुत सारी बैकग्राउंड के साथ बच्चे होंगे, ठीक है, आ, कुछ इंटेलिजेंट भी होंगे, कुछ पुअर भी होंगे, ठीक है, तो विकसित करना उनकी क्षमताओं को संभव है, ऐसा जो है वो कुछ भी नहीं है।
नेक्स्ट क्या है, शिक्षार्थियों में नेतृत्व ना तो कोई समान विशेषताएं होती हैं और ना ही उनके लक्ष्य समान होते हैं। ऐसा भी कुछ नहीं है कि वो अगर अलग अलग हैं तो उनके नेतृत्व, उनकी गाइडेंस अलग है और ना ही उनमें कोई समान विशेषताएं हैं, ना ही उनके लक्ष्य समान होते हैं, ऐसा भी कोई भी कंसेप्ट नहीं है, ठीक है। सभी शिक्षार्थियों के लिए एक समान पाठ्यचर्या संभव नहीं है। ऐसा नहीं है कि अगर बच्चे शिक्षार्थी स्वयं के लिए विशिष्ट हैं, कुछ भी है, तो उनके लिए जो पाठ्यचर्या एक समान समान जो है संभव ही नहीं हो सकती, हम एक मेथड से बच्चों को पढ़ा ही नहीं सकते, ऐसा भी कुछ नहीं है। यहाँ पर अर्थ क्या निकलता है कि कोई भी दो शिक्षार्थी अपनी योग्यताओं, रुचियों और प्रतिभाओं में एक समान नहीं होते। ये इसका जो है एग्जैक्ट जो है इसकी डेफिनेशन है कि कोई भी दो विद्यार्थी हैं वो उनकी जो है उनकी रुचियां अलग होंगी, ठीक है, इंटरेस्ट अलग होंगे, क्वालिटीज़ अलग अलग होंगी, उनका जो काम करने का नज़रिया है, जो क्वालिटी है, क्वालिफिकेशन है, वो एक जो पावर होती है वो अलग अलग होगी। इससे ही कहते हैं कि बच्चा जो है वो स्वयं के लिए जो है विशिष्ट है, एक उसकी जो है अपनी विशेषता होती है, ठीक है, कि वो ये इससे इसकी ये रुचि है, इसकी ये रुचि है। सो इसका राइट ऑप्शन होगा फोर्थ। नेक्स्ट करते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, इरफान है वो खिलानों खिलौनों को तोड़ता भी है और उसकी पुर्जों पुर्जों को देखने के लिए उन्हें अलग अलग करता है। क्या करता है, एक बच्चा है वो खिलौनों को तोड़ता है, उसका जो है एक बस अपने जो दिमाग में आता है ना उसकी मैकेनिक में मैकेनिकी में लगा रहता है, ठीक है, खिलौनों को तोड़ता है, उसकी पुर्जों को देखने के लिए उन्हें अलग अलग करा है। तो हाँ, एक टीचर है वो क्या करेगा, आप क्या करेंगे उसको देखते समय, ठीक है, उसे समझाएंगे कि खिलौनों को तोड़ना नहीं चाहिए, इरफान को खिलौनों से कभी भी नहीं खेलने के, ऐसा तो कुछ नहीं है कि हम बच्चे को कहें तू तोड़ रहा है खिलौने तू कभी भी मत खेल, ऐसा तो कोई पेरेंट्स भी नहीं करते। अगर बच्चा को खिलौने तोड़ रहा है ना, ऐसा नहीं कि पेरेंट्स उसको देते नहीं है वापस से कि हाँ तू तो तोड़ता है तेरे को लेके नहीं देंगे, ऐसा नहीं है। आगे क्या है, उसके जिज्ञासु स्वभाव को प्रोत्साहित करेंगे और उसकी ऊर्जा को सही दिशा में संचारित करेंगे। सो ये जो है उसका राइट ऑप्शन होगा। हाँ, बच्चा कुछ करने की क्यूरियोसिटी रख रहा है, सो हमको क्या करना है, उसकी जो ऊर्जा है ना वो ऊर्जा लगा रहा है, अपनी समझ लगा रहा है, उसको एक सही दिशा देने के लिए हमको उस, उसको और भी ज़्यादा जो है वो मौके देने चाहिए। एक संचारित वे से आपको क्या करना है, उसको और भी अच्छा करने के लिए जो है हमको उसको सही क्या देनी है, एक दिशा देनी है, ठीक है। ऐसा भी नहीं है कि हम हम हमेशा ही उस पर नज़र रख लें और ये ऑप्शन भी गलत हो जाएगा कि हम उसको समझा दें कि खिलौनों को तोड़ना नहीं है। हमको क्या करना है, सिर्फ उसकी पावर को एक डायरेक्शन देनी है, ठीक है। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस कथन को सीखने के लक्षण के रूप में नहीं माना जाता।
क्या एक है जिसको हम कथन को लक्षण के रूप में नहीं मान सकते कि ऐसा जो है विद्यार्थी सीख नहीं सकता। अन अधिगम भी सीखने का एक हिस्सा है। सीखना कुछ ऐसी चीज़ है जो कुछ अनुभवों के परिणाम स्वरूप घटित होती है। सीखना एक प्रक्रिया है जो व्यवहार के मध्यस्थता होती है। व्यवहार का अध्ययन क्या है? सीखना है। इसमें सीखने के लक्षण के रूप में नहीं, आपको एक नेगेटिव चीज़ जो है वो चुननी है। सो, क्या है इसमें नेगेटिव चीज़? अधिगम भी सीखने का हिस्सा है, आप जानते हो। करिकुलर को करिकुलर जो एक्टिविटीज़ होती हैं उनमें ये जो है ऑप्शन आपका सही हो जाता है कि अनअधिगम, कोई भी हम चीज़ें सीखते हैं ना वो भी एक सीखने का हिस्सा होता है। हम कुछ कहीं से भी कुछ भी सीख सकते हैं, ठीक है। ऐसा नहीं है कि हम कहीं कुछ सीख नहीं सकते, सिर्फ स्कूल में सीख सकते हैं। नेक्स्ट ऑप्शन है सीखना कुछ ऐसी चीज़ है जो अनुभव के परिणाम स्वरूप, हाँ कुछ अनुभव होते हैं उनके साथ ही हम सीखते हैं। सीखना एक प्रक्रिया है जो व्यवहार के मध्यस्थता होती है, जो हमारे जो है बिहेवियर के साथ साथ जो है वो चलती है। सो व्यवहार का अध्ययन सीखना है, ऐसा कोई भी चीज़ नहीं है कि हाँ हमारा व्यवहार का अध्ययन क्या है, सीखना ही है, ठीक है। ये जो है वो गलत माना जाएगा। ये तीन ऑप्शन आपको इसमें से सभी से बेस्ट चुनना है ऑप्शन। साइकोलॉजी में आपको सीडीपी में ऐसे ही क्वेश्चन आते हैं, आपको लगते हैं चारे ऑप्शन सही हैं। यही कन्फ्यूजन से बच्चे जो हैं बहुत गलत ऑप्शन चुनते हैं। किसी टाइम आप उनको लगता है कि हम सही करके आए हैं, लेकिन वो अगर वो पॉइंट ही आपने वो चुना है जिसकी इम्पोर्टेंस बाकी जो ऑप्शन है उनके समक्ष कम है, तो आपका ऑप्शन वो गलत होगा, ठीक है। नेक्स्ट बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, सृजनात्मक उत्तरों के लिए क्या आवश्यक है? आपको आपको पूछा गया है क्रिएटिविटी के कोई जो आंसर्स हैं, अगर आपको उनमें लेनी है क्रिएटिविटी का कुछ देखना है तो आप क्या आवश्यक है, ठीक है। एक है अत्यंत अनुशासित कक्षा होनी चाहिए, ऐसा तो कुछ नहीं है। हमको क्या करना है, अगर क्रिएटिविटी का कुछ आए ना कंसेप्ट, अगर आपको क्वेश्चन पूछ लिया जाए क्रिएटिविटी पर भी बच्चे की क्रिएटिविटी चेक करनी है तो क्या आप क्वेश्चन उसको क्या काम दोगे, ठीक है। तो हमको एक तो ये है उसको दायरे में नहीं मानना, कोई डिसिप्लिन की बात नहीं होगी इसमें, कुछ भी ऐसा कुछ करिकुलम उसका करेक्ट जो है उसमें नहीं बांध देना है उसको। सो ऐसे कंसेप्ट आपको माइंड में रखने हैं। सबसे पहले आपको अनुशासित जो अत्यंत अनुशासित कक्षा आ गई, यहाँ पर डिसिप्लिन आ गया, ये जो ऑप्शन जो है गलत है, ठीक है। आगे मुक्त उत्तर वाले प्रश्न ये जो है ठीक है मान सकते हैं। आगे है प्रत्यक्ष शिक्षण एवं प्रत्यक्ष प्रश्न, ऐसा भी कुछ नहीं है कि आ, सभी कुछ शिक्षण होगी, प्रत्यक्ष प्रश्न होंगे, पक्के होंगे ये, ठीक है, ऐसा भी कुछ नहीं है। विषय वस्तु आधारित ऐसा भी कुछ नहीं है कि सिर्फ पाठ्यक्रम में उसको बांध दिया जाए। सो सृजनात्मक उत्तर अगर आपको चाहिए तो क्या इम्पोर्टेंट है, बच्चे को जो है और भी मौके देने चाहिए ऐसे जिसमें वह बिना किसी जो है एंड नहीं होना चाहिए, बच्चे का जितना मन है उतना बोल सकता है, उतना लिख सकता है।
को कोई भी आप उसको दोगे तो मुक्त उत्तर होंगे उसके, ठीक है। ऐसा नहीं है कि यहाँ पे स्टॉप कर दे, इतने शब्दों में लिख दे कुछ भी, ऐसा कुछ नहीं होना चाहिए। सो ठीक है, ये आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सीखने का वह सिद्धांत जो पूर्ण रूप से और केवल अवलोकनीय व्यवहार पर आधारित है, सीखने के डैश सिद्धांत से संबंधित है। अवलोकनीय व्यवहार की बात की है, की गई है तो आपको सिद्धांत पूछा गया है तो इसका आप देख सकते हो व्यवहारवादी सिद्धांत से संबंधित है। ये सीखने का सिद्धांत है, पूर्ण रूप से अवलोकनीय व्यवहार पर, एक बिहेवियरिस्टिक अप्रोच पर आधारित है। सो ये कौन सा सिद्धांत होगा? ये व्यवहारवादी सिद्धांत। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत ही इंपॉर्टेंट, आपको पियाजे की थ्योरी जो आती है साइकोलॉजी में, उसमें से एक क्वेश्चन आता ही आता है सीडीपी में। इसमें पूछा गया है सबसे पहली स्टेज जो है जन्म से दो वर्ष की आयु आयु की जो पहली स्टेज है पियाजे के अनुसार, उसके दौरान बच्चा डैश सबसे बेहतर सीखता है। तो आपको, आपने अगर वो जो उसने चार स्टेजेस बताई हैं उनके बारे में पढ़ा होगा कौन कौन सी है, तो आप इस ऑप्शन का जो है करेक्ट आंसर ढूंढ पाओगे। इसका क्या है कि जो पियाजे ने जो फर्स्ट स्टेज दी है ना, सेंसरी मोटर स्टेज कहते हैं हम उसको इंग्लिश में, सेंसरी मोटर स्टेज जन्म से दो वर्ष की आयु तक। सो, उसमें क्या करता है बच्चा जो है वो किससे सीखता है, बच्चा टच करके, ठीक है, कुछ चीज़ों को हाथ लगा के टच करके देखकर ऐसे अपनी सेंसेस लगाता है, जो हमारी सेंसेस होती है ना उसके साथ उसके प्रयोग के द्वारा बच्चा जो है वो सीखता है, ऑब्जेक्ट परमानेंस आ जाता है बच्चे की जो ये आयु होती है, ठीक है। सो ऐसे आपको जो है क्वेश्चन पियाजे की थ्योरी में कोई कोई भी स्टेज देकर आपको उसका जो है पूछ लिया जा सकता है कि बच्चा कैसे सीख सकता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शिक्षार्थियों का आत्म नियमन डैश की ओर संकेत करता है। जो हमारा आत्म नियमन है, सेल्फ रियलाइजेशन से आपको क्वेश्चन है, वो डैश की ओर संकेत करता है कि जिसमें सेल्फ आत्म आ गया ना, आत्म नियमन, उसमें देख सकते हो आप अपने सीखने का स्वयं पर्यवेक्षण करने की योग्यता, ये इसका राइट ऑप्शन होगा। आगे ऑप्शन आप देख सकते हो विद्यार्थियों के व्यवहार के लिए विनियम, ऐसा भी नहीं है कि विनियम बन जाना, ठीक है। विद्यार्थी निकाय द्वारा बनाए गए नियम विनियम, नियमों की इसमें कोई वैसे बात नहीं है। सब जो स्वयं अनुशासन होता है, नियंत्रण होता है, ऐसा भी कुछ नहीं है। संकेत किसकी ओर करता है? अपने सीखने का स्वयं पर्यवेक्षण करने की योग्यता की ओर। नेक्स्ट बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, सृजनात्मक उत्तरों के लिए आवश्यक है। सृजनात्मक उत्तरों के लिए जब भी आपको क्रिएटिविटी पे क्वेश्चन आता है तो आपको वह ऑप्शन चुनना है जो कि जिसमें कुछ किसी भी चीज़ के लिए बाध्य ना किया गया हो। आप ऑप्शन में देख सकते हो, पहला है एक अत्यंत अनुशासित जो कक्षा होनी चाहिए, ठीक है, यहाँ पर तो डिसिप्लिन की बात आ गई, ये तो आवश्यक हो ही नहीं सकता, ठीक है, अगर सृजनात्मक क्रिएटिविटी को देखना है। नेक्स्ट आप ऑप्शन देख सकते हो, मुक्त उत्तर वाले प्रश्न हो सकता है ये भी आंसर। प्रत्यक्ष शिक्षण एवं इसका नहीं है कि हर प्रत्यक्ष प्रश्न होगा, प्रत्यक्ष शिक्षण होगा, ये ऐसे भी क्रिएटिविटी का कोई जो संबंध नहीं है। विषय वस्तु पर आधारित ये भी कोई बाध्य नहीं। सो इसका राइट आंसर होगा मुक्त उत्तर वाले प्रश्न, जहाँ पर किसी भी तरह का बाध्य न किया गया हो कि इतने शब्दों में उत्तर देना है, इसकी परिभाषा बतानी है, इसकी डेफिनेशन, ऐसा कुछ नहीं है। सिर्फ ऐसे होना चाहिए, विचार प्रकट करिए, अपने शब्दों में लिखिए, ऐसा कुछ होना चाहिए। क्वेश्चन भी पूछ लिया जाता है, सो आपको इसको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है बहुत ही इंपॉर्टेंट, सीखने का वह सिद्धांत जो पूर्ण रूप से केवल अवलोकनीय व्यवहार पर आधारित हो, सीखने के डैश सिद्धांत से संबंधित है। सो संज्ञानवादी जो सिद्धांत है, रचनावादी है, विकासवादी है या व्यवहारवादी, यहाँ पर अवलोकनीय व्यवहार की बात की हुई है, ठीक है, जे आधारित भी किससे हो, किस पे होगा, व्यवहारवादी सिद्धांत पे। सो ये इसका जो है वो राइट ऑप्शन होएगा। नेक्स्ट देख सकते हो आप पियाजे की थ्योरी पे क्वेश्चन आया है। पियाजे के अनुसार विकास की पहली अवस्था जो होती है जन्म से दो वर्ष की आयु के दौरान बच्चा जो है वो डैश जो है सबसे बेहतर सीखता है। क्या, किस चीज़ से वो सब, सबसे बेहतर सीखता है? सो सेंसरी मोटर स्टेज है वो पियाजे ने फर्स्ट बताई हुई है जन्म से दो वर्ष की आयु के दौरान। सो इंद्रियों के द्वारा, इंद्रियों के द्वारा जो है बच्चा टच करके सेंसेस के द्वारा जन्म से दो वर्ष की आयु तक सबसे बेहतर सीखता है। सो ये इसका जो होगा राइट ऑप्शन होगा। नेक्स्ट आप देख सकते हो शिक्षार्थियों का आत्म नियमन की ओर संकेत क्या करता है, सेल्फ जो रियलाइजेशन होती है वो किसकी ओर संकेत करती है। सो इसके आप ऑप्शन देख सकते हो, अपने सीखने का स्वयं पर्यवेक्षण करने की उनकी योग्यता, विद्यार्थियों के व्यवहार के लिए विनियम बनाना, विद्यार्थी निकाय द्वारा नियम विनियम बनाना, या सब जो अनुशासन और नियंत्रण, ऐसा। तो इसका जो राइट ऑप्शन है वो है स्वयं पर्यवेक्षण करने की योग्यता। अगर आपके पास सेल्फ रियलाइजेशन है तो संकेत क्या करता है कि आप अपना स्वयं जो है एनालिसिस करने की आपके पास जो क्षमता होगी। शिक्षार्थियों पर भी यही जो है बात है कि शिक्षार्थी अगर जो सेल्फ रियलाइजेशन की ओर संकेत करती है, जो उसकी खुद की जो है अपनी एनालिसिस करने की उनकी योग्यता। सो नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, लास्ट क्वेश्चन, भारतीय समाज की बहुभाषिक विशेषता को डैश देखा जाना चाहिए। अगर क्लास में जो है, जब समाज में हमको बहुभाषी जो है वो इन्वायरमेंट मिलता है जिसमें अलग अलग भाषाओं के लोग हैं, ठीक है, उसकी विशेषता क्या है, उसके ऑप्शन है विद्यार्थियों को सीखने के लिए अब अभिप्रेरित करने हेतु शिक्षक योग्यता की चुनौती के रूप में लेना चाहिए, विद्यालय जीवन को समृद्ध बनाने के संसाधन के रूप में लेना चाहिए, शिक्षण अधिगम प्रक्रिया के में बाधा के रूप में लेना चाहिए या जटिल अनुभव के रूप में, ठीक है। इसमें एक सिंपल सी बात है, ठीक है, ना तो ये जटिल अनुभव होगा, ठीक है, ऐसा कुछ नहीं है, कुछ जटिल नहीं होता, ठीक है, ये ना ही ये जो है चुनौती के रूप में आएगा, ठीक है, ये भी ना, जो नेगेटिव बात है, ना ही ये बाधा बनेगा। ये क्या होगा, एक संसाधन के रूप में होगा जिसमें सभी को कुछ ना कुछ नया कुछ सीखने को मिलता है। सो ये जो है इसका राइट ऑप्शन होगा। सो आई होप फ्रेंड्स आपको ये सारे क्वेश्चंस जो है वो अच्छे लगे होंगे। आपके जो माइंड पे जो इस इन क्वेश्चन के रिलेटेड जो कंसेप्ट बनते हैं, जो क्वेश्चन बनते हैं, इन्हीं ऐसे ही जो है कुछ क्वेश्चन बनाए जाते हैं, आपको अच्छे लगे होंगे। सो फ्रेंड्स और भी फ्रेंड्स के साथ आपको ये शेयर लाइक करते रहना है, वीडियो को देखते रहना और भी इसके लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना है सबसे पहले। So friends thank you, thank you for watching my video friends.